तो हेलो गाईस कैसे उमीद करता हूँ बड़े होंगे गाईस यह है 2023 की न्यूली लॉंच हीरो इस प्लेंडर एस्टैक जिसमें आपको बीए सिक स्पेस टू वाला इंजन देखने हो मिलता है अगर आप 20,000, 30,000, 40,000 या फिर 50,000 रुपे की डाउन पेमेंट करते हो तो आपकी मंतली की जो EMI आईगी वो कितनी आईगी तो सारी डीटेल इस वीडियो मैं देने वाला हूँ तो वीडियो को अंतक जरूर देखना सबसे पहले बात करते हैं इसके प्राइस की जो की सबसे ज़ादा इंपोर्टेंट होता है क्योंकि प्राइस ही तै करता है कि हमें कौन सी गाड़ी लेनी है तो इस गाड़ी का जो ओन रोड प्राइस है जो फिलाल में चल रहा है 94,129 रुपे में ये गाड़ी आपको मिलने वाली है और ये जो प्राइस है दिन पे दिन बढ़ता ही जा रहा है जैसे जैसे गाड़ियों में थोड़ी थोड़ी चीज़े डेबलप कर रहे हैं एड़ कर रहे हैं उसके according गाड़ी के जो प्राइस है वो भी बढ़ते जा रहे हैं तो दूसरी जो चीज़ है वो है इसके कलर ओप्षन को लेके तो गाड़ी के अंदर हमें सिर्फ चार कलर ओप्षन मिलते हैं ये सिर्फ मैं एस्टेक वेरियंट की बात कर रहा हूं वैसो तो इसम अंदर हमें single variant मिलता है drum variant में हमें अभी तक ये गाड़ी देखने को मिली है सबसे मज़ेगी बात ये है कि अगर आपका civil score अच्छा है तो 15,000 रुपे देके आप ये गाड़ी घर ले जा सकते हो किसी भी शोरों में चले जाओ मैं सिर्फ एक शोरों की बात नहीं कर रहा किसी भी शोरों में चले जाओ 15,000 रुपे देके आप ये गाड़ी घर ले जा सकते हो अगर आपका civil score अच्छा है तो अगर आप 20,000 रुपे देके ये गाड़ी लेके आते हो तो 24 महीने के हिसाब से आपकी 3589 रुपे की पर मंत की EMI बनती है अगर आप 30 महीने के लिए फाइनेंस करवाते हो तो 2986 रुपे की आपकी EMI बनेगी पर मंत की 36 महीने के लिए अगर आप फाइनेंस करवाते हो तो 2584 रुपे आपकी मंतली EMI बनने वाली है तो अगर आप 30,000 रुपे भी दे सकते हो आप फॉर्ड कर सकते हो 30,000 रुपे देने के बाद आपकी 24 महीने की किस्त बनेगी 3093 रुपे अगर आप 30 महीने के लिए फाइनेंस करवाते हो गाड़ी को तो 2573 रुपे की आपकी EMI किस्त बनेगी जो की परमंथ आपको देनी अगर आप 36 महीने के लिए फाइनेंस करवाते हो तो 2227 रुपे 2227 रुपे अगर आप और जादा भी दे सकते हो तो बेटर है जितना आप जादा दोगे उतना ही आपकी EMI जो है वो डाउन होती चले जाएगी अगर आप 40,000 रुपे की डाउन पेमेंट करते हो तो 24 महीने की आपकी किस्त बनेगी 2601 रुपे की अगर आप 30 महीने के लिए फाइनेंस करवाते हो 40,000 रुपे दे के तो 2164 रुपे की आपकी EMI बनती है पर मन्त की अगर आप 36 महीने के लिए फाइनेंस करवाते हो तो 1873 रुपे की आपकी EMI बनेगी 1873 रुपीज की आपकी EMI किस्त बनत अगर आप 50,000 रुपे की डाउन पेमेंट करते हो तो सबसे अच्छी बात है क्योंकि जितनी जादा आप डाउन पेमेंट करते हो उतनी ही कम आपकी EMI यहाँ पे बन जाती जिससे आपको हर महीने जो पैसे देने होते हैं वो इतने जादा नहीं देने होते हैं जिससे आपकी जीएप पे कोई फरक पड़े तो अगर आप 50,000 रुपे डाउन पेमेंट करते हो तो 24 महीने की आपकी EMI किस्ट बनती है 2110 रुपे की अगर आप 30 महीने के लिए फाइनेंस करवाते हो तो 1755 रुपे की आपकी EMI किस्ट बनती है पर मंत की अगर आप 36 महीने के लिए फाइनें से लगेंगे ये जानना भी बाकी है जिसको पता है बहुत अच्छी बात है जिसको नहीं पता वो आप वीडियो में जान लेंगे तो गाड़ी लेने के लिए सिर्फ आपके पास तीन डॉकुमेंट्स होनी चाहिए उसके अलावा आपको कुछ भी ले जाने की जूरत नहीं है पैसे जरूर ले जाना भाई ये नहीं डॉकुमेंट्स पर ही गाड़ी मिलेगी पैसे बिच्छी है तो पहला जो डॉकुमेंट्स है वो है आपका आधर कार्ड जो की सब के पास होता ही है दूसरा पैन कार्ड लेके जा सकते हो आप तीसरा आपकी बैंक से जुड़ी कोई भी डीटेल मतलब उसमें तीन चीज़ा आती है पास बुक आता है चैक बुक आती है प्लस एटियम कार्ड आता है तीनों में से आप कोई भी एक चीज़ लेके जाए वहां पे दिखाईए पैसे दीजे और गाड़ी घर लेके आजेए और वीडियो से रिलेटेड कोई भी स कर दो